दोस्तों स्वागत है आपको हमारे चैनल मोटिवेशनल सत्मार स्टोरी में क्या आपको पता है कि एक साल में 12 सिवरात्रियां आती है यदि आप नहीं जानते तो आज जान ले कि साल भर में 12 सिवरात्रियां आती है शिवरात्री आमा उस्या के पहले वाली तीथी को कहते हैं जिसे सत्चतुल्दसी भी कहा जाता है इन 12 शिवरात्रियों में यदि आप एक नियम का पालन पूरे शिवरात्री करते हैं तो आपको इतनी धन संपती प्राप्त होगी कि आप अपने कर्ज से मुक्ती तथा सारी मनुकामना पूरी कर सकते हैं एवं सुख संपती एवं एस्वरे तथा भोग विलास की प्राप्ति कर सकते हैं तो चले जानते हैं कि आखिर वह नियम कौन सा है जो सिव पुरान में विवर्णित है नियम ये है कि आप पूरे साल की सिवरात्री को भगवान सिव को बेलपत्र अर्पित करें यानि बारहों सिवरात्री को आप भगवान सिव पर बेलपत्र अर्पित करें यदि आप पूरे बारह सिवरात्री अकेले नहीं कर सकते तो यह नियम परारे कि आप पूरे परिवार के सदस्यों को बोले कि ऐसा उए करें ताकि किसी एक सदस्य से यदि किसी दिन का नियम छूट भी जाए तो दुसरे सदस्य के द्वारा पुरा हो इस प्रकार आप पारहो सिवरात्री को इस नियम का पालन करें कि मंदिर जाकर भगवान सिव को सिवलिंप बेलपत एवं सिर्फ जल अरपित करें इससे आपकी सारी मनुकामना पूरी होगी तथा धन संपत्ती में इतनी ब्रिदी होगी कि आप उससे संपूर भोगलास करें